नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे railway NTPC graduate level exam में मेडिकल स्टैंडर्ड्स के बारे में। अगर आप railway NTPC के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाली है। वीडियो को अंत तक देखें ताकि आप पूरी जानकारी प्राप्त कर सकें। Railway NTPC non technical popular categories के तहत कई पद आते हैं जिनके लिए आपको केवल लिखित परीक्षा ही नहीं बल्कि Medical Test भी पास करना पड़ता है। कई कैंडिडेट इस महत्वपूर्ण चरण को नज़रअंदाज कर देते हैं, इसलिए आज हम चर्चा करेंगे कि railway NTPC में मेडिकल स्टैंडर्ड्स क्या होते हैं और किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। Railway NTPC परीक्षा में अलग-अलग पदों के लिए मेडिकल फिटनेस की अलग-अलग श्रेणियां निर्धारित की गई हैं। मुख्य रूप से चार मेडिकल कैटेगरी होती हैं। वो चार कैटेगरी हैं A two, B one, B two और C2। तो सबसे पहले हम बात करेंगे A2 category के लिए, जो कि आपको यहाँ पे सामने दिख रहा होगा। A2 category एक तो स्टेशन मास्टर की पोस्ट के लिए है और दूसरी गुड्स ट्रेन मैनेजर की पोस्ट के लिए है। यह कैटेगरी लोको पायलट और उच्च स्तरीय तकनीकी पदों के लिए होती है। इसमें आँखों की दृष्टि बहुत ही अच्छी होनी चाहिए। बिना चश्मे के दूर की दृष्टि सिक्स बाई नाइन और सिक्स बाई ट्वेल्व होनी चाहिए। इसके अलावा उम्मीदवार को कलर ब्लाइंड नहीं होना चाहिए। इसके बाद B1 कैटेगरी होती है, जो इस वाले एग्ज़ाम में B1 कैटेगरी का कहीं भी जिक्र नहीं किया गया है, तो इस बारे में हम डिस्कशन नहीं करेंगे। फिर उसके बाद हम बात करेंगे B2 कैटेगरी के बारे में। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, B2 कैटेगरी जो है वो chief commercial cum ticket supervisor के लिए आई हुई है। तो इसमें क्या होता है, इस कैटेगरी में गार्ड और स्टेशन मास्टर जैसे पद होते हैं। इसमें भी दृष्टि और शारीरिक फिटनेस की आवश्यकता होती है, लेकिन यह A2 और B1 कैटेगरी की अपेक्षा थोड़ी कम होती है। यानी B2 कैटेगरी में आपको A2 और B1 कैटेगरी के बाद आती है B2 कैटेगरी। इसमें, इसमें जो मेडिकल स्टैंडर्ड्स होते हैं वो इसके मुकाबले बहुत ज़्यादा होते हैं, यानी B2 कैटेगरी में आपको ज़्यादा छूट मिलेगी एज़ कंपेयर टू A2 और B1। उसके बाद हम बात करेंगे C2 कैटेगरी के बारे में। देखो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि C2 कैटेगरी जो है वो junior account assistant cum typist और सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट के लिए है। अब C2 कैटेगरी में क्या होता है, यह कैटेगरी क्लर्क और अकाउंटेंट जैसे ऑफिस संबंधी पदों के लिए होती है। इसमें शारीरिक फिटनेस का उतना कड़ा मापदंड नहीं होता, लेकिन फिर भी आंखों की कुछ न्यूनतम दृष्टि इसमें होनी ही चाहिए। अब इसके बाद मैं आपको ये नेक्स्ट पेज दिखा देता हूँ जहाँ इन कैटेगरीज को डिस्क्राइब किया गया है। ये देखो, ये A2 कैटेगरी, इसमें जो डिस्टेंस विजन है वो सिक्स बाई नाइन लिया गया है और जो नियर विजन है वो एस एन। एस एन का मतलब होता है स्नेलन। आपको साइड में एक स्नेलन चार्ट दिख रहा होगा, इसके कंपैरिजन में बताया गया है कि एस एन। बाकी नाइट विजन और मायोपिया विजन ये सब नहीं होना चाहिए, कलर विजन भी इसमें नहीं चलेगा। उसके बाद ए थ्री कैटेगरी में दिया गया है जो आपका डिस्टेंट विजन है वो सिक्स सिक्स बाई नाइन होना चाहिए और जो आँखों की पावर है लेंसेज की वो टू डी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, यानी लेंसेज तो आप वियर कर सकते हो लेकिन दो डायोप्टर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और नियर विजन वही सेम है, जो पास की दृष्टि है वो जीरो पॉइंट सिक्स से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। बाकी B2 कैटेगरी में जो डिस्टेंस विजन है वो सिक्स बाई नाइन और सिक्स बाई ट्वेल्व ही है और इसकी जो आँखों की लेंसेज की पावर है फोर डायोप्टर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और नियर विजन इसमें भी सेम लिया गया है। और जो C2 कैटेगरी है उसमें जो डिस्टेंट विजन है वो सिक्स बाई ट्वेल्व से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और इसमें चल जाएगा, जैसा कि पहले भी डिस्कस किया था कि A2 के कंपैरिजन में C2 में ज़्यादा छूट रहती है। देखो इस एग्ज़ाम में मेन तो आपका जो रिटन एग्ज़ाम यानी कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम ही रहने वाला है, लेकिन फिर भी आपकी पोस्ट के हिसाब से, जैसे ऊपर जो मैंने आपको पीडीएफ में दिखाया था, जैसे आप किसी पर्टिकुलर पोस्ट के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, जैसे chief commercial cum ticket supervisor के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, तो उसमें B2 के हिसाब से ही मेडिकल स्टैंडर्ड का मेजरमेंट होगा। बाकी अगर आप स्टेशन मास्टर या गुड्स ट्रेन मैनेजर के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो तो उसमें A2, A2 जिसमें ज़्यादा मेडिकल स्टैंडर्ड्स का ध्यान रखा जाता है और C2 में A2 के कंपैरिजन में कम मेडिकल स्टैंडर्ड्स का ध्यान रखा जाता है। अब कुछ टिप्स मैं आपको बता देता हूँ मेडिकल एग्जाम क्लियर करने के लिए। सबसे पहले अपनी हेल्थ का ध्यान रखना है, यानी परीक्षा से पहले नियमित रूप से अपनी आंखों की जांच करानी है। दूसरा, अपनी फिजिकल फिटनेस पे भी ध्यान देना है, यानी कि डेली एक्सरसाइज करनी है और डॉक्टर से भी कंसल्ट करना है आपको। तो दोस्तों यह था railway NTPC परीक्षा में मेडिकल स्टैंडर्ड से जुड़ी जानकारी। उम्मीद है कि इस वीडियो में आपको आपकी तैयारी में मदद की होगी। अगर आपके और भी सवाल हैं तो उन्हें कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में।